श्री गणेशाय नमः। प्रिय बंधुओं, आज का यह भाग एक बार पुनः माता बहनों के लिए समर्पित है। आज हम चर्चा करेंगे कि माताएँ बहनें पैरों में एक आभूषण पहनती हैं, यानी पाँव की उंगलियों में। उसे कई नामों से जानते हैं। कई लोग बिछिया कहते हैं, कई लोग बिछोड़ी कहते हैं, कई बिछुड़ी कहते हैं और कहीं कहीं इसे बीछी के नाम से भी जाना जाता है। अब यह पैरों में बिछिया या बिछोड़ी क्यों पहनते हैं? इनके पहनने से क्या लाभ होता है? और ये किस धातु की बनी हुई होती है? तो आइए, चलिए आज करते हैं इसी विषय के ऊपर चर्चा। बने रहिए हमारे इस भाग के साथ में। और यदि हमारी यह विषय वस्तु आपको अच्छी लगे तो अपने एक या दो इष्ट मित्रों को इसे प्रेषित भी करें, क्योंकि सनातन धर्म से जुड़ी हुई यह विषय वस्तु है। और यदि अच्छी लगे तो लाइक भी करें। आपके विचार इस विषय वस्तु के बारे में कैसे हैं, इन्हें कमेंट्स बॉक्स में भी लिखें, क्योंकि आपके द्वारा जो टिप्पणियाँ की जाती है उससे हमारा मनोबल बढ़ता है और हम अपनी विषय वस्तु को सुधारने की कोशिश भी करते हैं। तो चलिए जानते हैं बिछिया के संबंध में। अब जैसा कि आप सब जानते हैं कि बिछिया अधिकांशतः लोग चांदी की ही पहनते हैं। अब कई लोग नकली चांदी यानी गिलट की भी बिछिया पहन लेते हैं। जो लोग चांदी नहीं खरीद सकते तो वो गिलट की या नकली चांदी की बिछिया पहन करके ही आत्मसंतोष कर लेते हैं। परंतु अधिकांशतः चांदी की ही बिछिया पहनी जाती है और चांदी की बिछिया पहनने के कई वैज्ञानिक और धार्मिक कारण भी हैं जिनकी हम आगे चर्चा करेंगे।
अब प्रश्न ये उठता है कि आखिर ये बिछिया पैरों की कौन कौन सी अंगुली में पहनी जाती है? तो हम आपको बता दें कि अंगूठे के बाद में जो पहली उंगली होती है तो ये पहली, दूसरी और तीसरी उंगली में बिछिया पहनते हैं। अंगूठे में पहनने के लिए एक अलग से आभूषण होता है, जिसे अंगूठी कहते हैं। इसके ऊपर, अंगूठी के ऊपर हम फिर कभी चर्चा करेंगे, क्योंकि वर्तमान विषय हमारा मात्र बिछिया से संबंधित है। अब हमारे मनीषियों ने जो भी परंपरा स्थापित की है, वो बिना कारण तो स्थापित नहीं की है। उसका कहीं ना कहीं कोई ना कोई धार्मिक और वैज्ञानिक कारण भी है। तो अब ये बिछिया क्यों पहनी जाती है, इसके क्या लाभ होते हैं? तो सर्वप्रथम लाभ होता है कि जो पैरों की अंगुली में यदि चांदी की बिछिया पहनते हैं तो उससे संपूर्ण शरीर में रक्त का संचार बहुत अच्छे तरह से होता है। और दूसरा कारण उसका यह है कि ये तापमान को नियंत्रित करती है, क्योंकि चांदी बिछिया चांदी की बनी हुई होती है और चांदी शीतल धातु होती है, इसीलिए यह तापमान को भी नियंत्रित करती है। हम्म। अब तीसरा कारण यानी तीसरा लाभ, जो माता बहनों को माहवारी आती है ना, तो बिछिया पहनने वाली जो माता बहनें होती है, इन्हें माहवारी की गड़बड़ी बहुत ही कम होती है। अब कई माता बहनें सोचती हैं कि हमने तो बिछिया पहनी है, फिर भी माहवारी गड़बड़ आ रही है। तो ऐसा भी संभव है कि आपने जो बिछिया पहनी हो वह दूसरी धातु की हो, परंतु चांदी की धातु की जो बिछिया पहनते हैं उन्हें माहवारी की समस्या से सामना बहुत ही कम करना पड़ता है। अब अपवाद स्वरूप कुछ माता बहनों की माहवारी गड़बड़ हो सकती है। हम ये दावा बिल्कुल नहीं करते कि चांदी की बिछिया पहनने से माहवारी बिल्कुल ठीक ही समय पर आती है, लेकिन बहुत कुछ इस समस्या से छुटकारा प्राप्त हो सकता है। अब चौथा कारण जो चौथा लाभ होता है पैरों में बिछिया पहनने का तो ये जो पैरों की अंगुलियाँ होती है ना, इनका संबंध माता बहनों की जो योनि द्वार होता है, उस योनि द्वार से ये अंगुली से जो रक्तवाहिकाएँ निकलती हैं, उन रक्तवाहिकाओं का संबंध उस योनि द्वार से होता है। अब ये योनि द्वार जो होता है, यह रति क्रिया का खजाना कहा गया है। तो पैरों में जो बिछिया पहनी जाती है, इसके कारण उस योनि द्वार में उठे हुए अत्याधिक काम वेग को ये बिछिया नियंत्रित करती है। पांचवा लाभ इससे होता है कि जो माता बहनें बिछिया पहनती हैं तो इनसे नकारात्मक शक्तियाँ दूर रहती हैं। बिछिया दो प्रकार की होती हैं, एक तो घुंघरू वाली और एक बिना घुंघरू वाली। तो जो घुंघरू वाली बिछिया होती है, उनसे जो ध्वनि निकलती है, उस मधुर और कर्णप्रिय ध्वनि को सुनकर के जो नकारात्मक शक्तियाँ होती हैं, वे दूर भाग जाती हैं और सकारात्मक ऊर्जा जो है घर में प्रवेश करती है। जिस घर में माता बहनें घुंघरू वाली बिछियाएँ पहनती हैं तो उस ध्वनि के कारण घर का वातावरण शुद्ध होता है और लक्ष्मी जी प्रसन्न होती है। अब ऐसा भी बिल्कुल नहीं है कि किसी के यहाँ को आर्थिक संकट चल रहा हो और वो हमारा ये भाग देख ले कि अरे गुरुजी ने बताया है कि घुंघरू वाली बिछिया पहनने से लक्ष्मी जी प्रसन्न होती है और वो ला कर के बाजार से अपनी पत्नी को घुंघरू वाली बिछिया पहना दे और उससे कहे गृह लक्ष्मी से कि तुम इधर उधर तेजी से चलो, हैं तो ये बिछिया बजेंगी तो हमारे यहाँ लक्ष्मी जी का आगमन होगा। तो बंधुओं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हाँ, लेकिन इतना ज़रूर है कि जहाँ ऐसी माता बहनें निवास करती हैं जो अपने घर में घुंघरू वाली बिछिया पहनती हैं, उस घर में सुख, संपत्ति, प्रसन्नता, प्रेम, भाईचारा और पारिवारिक एकजुटता का वातावरण ईश्वर की कृपा से निर्मित हो जाता है। अब सबसे अंत में और बड़ा ही महत्वपूर्ण कारण बता रहे हैं हम कि ये जो चांदी की धातु होती है, यह चंद्रमा की धातु है और चंद्रमा जो होता है वो मन का कारक होता है। अब पैरों की जो अंगुलियाँ हैं, वहाँ से जो रक्तवाहिकाएँ निकलती हैं और वे रक्तवाहिकाएँ हमारे मस्तिष्क तक पहुँचती हैं, तो होता क्या है कि हमारा मन स्थिर रहता है, क्रोध के ऊपर कंट्रोल होता है। ऐसे व्यक्ति जो चांदी के आभूषण धारण करते हैं, उनका मन अधिकांशतः शांत रहता है, वे प्रसन्नचित्त होते हैं। तो जो माताएँ बहनें अपने पैर में चांदी की बिछिया धारण करती हैं, उनका भी मन शांत रहता है। परिवार में जैसे कि हमने पहले बताया कि प्रेम और स्नेह का वातावरण निर्मित होता रहता है। बंधुओं, आज के लिए बस इतना ही। शेष अगले भाग में नए विषय के साथ में आपकी सेवा में उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए, धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।